Hello friends, welcome to our YouTube channel engineer Vivek automobile. दोस्तों, आज एक न्यू वीडियो लेके आए हैं Ertiga गाड़ी के ऊपर। इस गाड़ी में सबसे बड़ी कमी जो सामने आई है, मार्केट फीडबैक आया है कि इस गाड़ी में पीछे के दोनों टायर्स जो होते हैं वो काफ़ी जल्दी ख़त्म होने लग रहे हैं। ख़त्म होने का मतलब कि एक साइड से इतने ज़्यादा घिस जा रहे हैं कि कस्टमर को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो हमने उस मार्केट को रिव्यू करके उस पर एक वीडियो मैंने बनाना चाहा। आप गाड़ी देख सकते हैं, लिफ्ट पे लगी हुई है। अब हम चेक करेंगे क्या दिक्कत आ रही है, पीछे के टायर्स क्यों वियर हो रहे हैं बहुत ज़्यादा। तो आप देख सकते हैं, अभी चलते हैं पीछे की तरफ और देखेंगे क्या दिक्कत आ रही है गाड़ी के अंदर। तो हमने गाड़ी को लिफ्ट पे उठा लिया है। ये देखिए हमारी बीम है, Rear Beam है, और जो दिक्कत आ रही है वो एक्चुअली बीम की वजह से आ रही है। इसको मैं जस्टिफाई अभी कर रहा हूँ आपको वीडियो में, आप देखते रहिए। ये देखिए, ये टायर पूरी तरह से ख़त्म हो गया है, मात्र तीस हज़ार गाड़ी चली है और देख रहे हैं एक साइड से इतना ज़्यादा टायर घिस गया है। तो इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि बीम की वजह से ये टायर घिस रहा है दोनों। क्यों? क्योंकि बीम जो है वो बेंड है, और जब बीम बेंड हो जाती है तो किसी ना किसी साइड, एक साइड ज़्यादा वियर होने लगेगा टायर आपका। ये देख सकते हैं आपकी बीम की कंडीशन है। अभी ऐसे तो पता नहीं चलेगा कि बीम बेंड है या नहीं है। हम इसको मेजरमेंट के, वर्नियर के थ्रू मेजरमेंट करेंगे। बीच में ये जो गैप होता है टायर और बीम के, इसको वर्नियर से जब मेजरमेंट करेंगे तब क्लियर होगा कि कितना गैप है। और बात करें मार्केट फीडबैक की, तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम बीम में आ रही है Ertiga गाड़ी में। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि Ertiga की जो लेंथ है वो काफ़ी ज़्यादा लेंथ है, और ये लेंथ जो है इंडियन रोड कंडीशन को अफोर्ड करने में थोड़ा सा कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि रोड पे जो ब्रेकर्स होते हैं उन पे गाड़ी जंप कर रही है और ये सॉकर जो पीछे का लगा है ये उसको एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है, जिसके वजह से ऐसी दिक्कत आ रही है। तो प्लीज़ अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो अगर आपकी गाड़ी में कहीं टायर घिसने की प्रॉब्लम आ रही है तो आप जाके तुरंत बीम को चेक कराइए, उसको चेंज कराइए, अदरवाइज़ आपके टायर, नए टायर भी लगाएंगे तो वो घिस जाएगा जल्दी से जल्दी। तो सो प्लीज़ वीडियो अगर अच्छी लगे, इन्फॉर्मेशन अच्छी हो, तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें दोस्तों के साथ। देख सकते हैं आप इतना कम है तो आप क्लियर हो जाता है कि कहीं ना कहीं।